और सेल्फ इस्टडी से कोई भी एक्जाम एजली क्रॉस किया जा सकता है जैसे मैंने आज तक कोई कोचिंग नहीं लिए सेल्फ इस्टडी से ही पहले कॉंच्टिबल वाला एक्जाम क्रॉस किया फिर यह वाला यह उपनरी चक डारेक्ट भरती 2016 वाला एक्जाम जो काफी हाई लेवल का एक्जाम था अकॉर्डिंग टू 2021 एक्जाम के तो जो सुप्रीम कोट में डेड़ पिछले डेड़ साल से भरती अटकी हुई थी उसका जो फाइनल डिसीजन है साथ जैन्वरी को आया है उसी में पंद्रह को हम लगों को ट्रेनिंग सेंटर पहुंच और सेल्फ इस्टडी से कोई भी एक्जाम एजली क्रॉस किया जा सकता है जैसे मैंने आज तक कोई कोचिंग नहीं ली सेल्फ इस्टडी से ही पहले कॉंच्टिबल वाला एक्जाम क्रॉस किया फिर यह वाला यह उपनरी चक डारेक्ट भरती 2016 वाला एक्जाम जो काफी अकॉर्डिंग टू 2021 एक्जाम के तो जो सुप्रीम कोट में डेट पिछले डेट साल से भरती अटकी हुई थी उसका जो फाइनल डिसीजन है साथ जन्वरी को आया है उसी में 15 को हम लोगों को ट्रेनिंग सेंटर पहुंचना है